मुझे काफी लोगों ने कमेंट किया आपका तहह दिल से शुकृया आपने हमारे वीडियो को पसंद किया और यह जू जानकारी मैं आपको देना चाहती हूं इसको आप एंड तक सुनिये गा और हमारे इस वीडियो को जरूर लाइक कीजे, सब्सक्राइब कीजे और अपने पेज पर शेर भी कीजेगा बहुत सारे आर्टिस जो हैं वो यह जानना चाते हैं वैसे बहुत सब को पता भी होगा कि नॉर्मली जब वो पेंटिंग्स बनाते हैं तो बनाने के बाद उसमें एक डलनेसी आ जाती है बहुत सारे कलर जो होते हैं, डेड हो जाते हैं नॉर्मली ऐसा आपमें ऑा देखा होगा, इक्रेलिक में भी ऐसा होता है तो आपको मैं बताना जाती हूँ कि आप पेंटिंग को बनाने के बाद उसमें इस्प्रे वार्णिश जरूर करें अगर आपकी पेंटिंग डलनेस हो रही है या जो कलर है उसमें डेड हो गए है वो उतना निखर के नहीं आ रहे हैं तो उसके लिए आप अपनी पेंटिंग में वार्णिश इस्प्रे कर सकते हैं डोला रैनी का इस्प्रे आता है जो की चीप एंड बेस्ट है वो भी आप यूज कर सकते हैं और अपनी जो पेंटिंग में जो कलर डेड हो गए हैं उनको आप लाइफ कर सकते हैं और भी जादा attractive और खुबसूरत बना सकते हैं तो आप इसको like कीजेगा और subscribe कीजेगा और शेयर कीजेगा और अगर आपका कोई सवाल है आर्ट से related या पेंटिंग से related तो आप मुझे comment box में जरूर बताईएगा अपना ख्याल रखिए दुआओं में याद रखिएगा